इतनी इंफॉर्मेशन मुझे पढ़नी नहीं है, मुझे बस इसकी समरी चाहिए। तो मैं इसे कॉपी करूंगा और रीसुमर में जाकर यहाँ पे मैं पेस्ट करूंगा। ये इसकी समरी निकालना चालू करेगा और इतना बड़ा पैराग्राफ पढ़ने से अच्छा वो कहता है इतना ही पढ़ो। पीडीएफ एडिटर मिलता है, पीडीएफ मर्जर मिलता है, मतलब पीडीएफ को आप मर्ज कर सकते हैं, कॉम्प्रेस कर सकते हैं, स्प्लिट कर सकते हैं, पीडीएफ टू वर्ड में कन्वर्ट कर सकते हैं, PDF to Excel, PDF to PPT. Scholar लोगों के लिए बना है गूगल स्कॉलर डॉट कॉम। तो मैं बताने वाला हूं ग्यारह वेबसाइट जो स्टूडेंट्स के लिए स्पेशली काम की है। तो चलिए सबसे पहले स्क्रीन पे आइए। यहाँ पे मैंने विजिट करके रखी है रीसुमर डॉट कॉम। अब ये काम क्या करता है मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। बेसिकली ये अगर मेरे स्कूल या कॉलेज के जमाने में होता तो मेरा बहुत सारा टाइम बच जाता। कैसे मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे आइए, सपोज मैंने गूगल पे सर्च किया है सीपीयू के बारे में, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। यहाँ पे आपको उसकी इंफॉर्मेशन मिली, लेकिन इतनी इंफॉर्मेशन मुझे पढ़नी नहीं है, मुझे बस इसकी समरी चाहिए। तो इसमें मैं मेन इंफॉर्मेशन पढ़ना चाहता हूँ, तो मैं इसे कॉपी करूंगा और रीसुमर में जाकर यहाँ पे मैं पेस्ट करूंगा। पेस्ट करने के बाद रीसुमर बटन यहाँ पे आपको दिखाई देगा, जो कि मैं फोकस करता हूँ। फोकस देखिए, राइट, रीसुमर बटन पे आप क्लिक कीजिए। जैसे आप यहाँ पे रीसुमर पे क्लिक करेंगे, ये इसकी समरी निकालना चालू करेगा और इतना बड़ा पैराग्राफ पढ़ने से अच्छा वो कहता है कि भाई इतना लेंथी टेक्स्ट पढ़ने से अच्छा आप इतना ही पढ़ो जो कि आपके काम का है, राइट। उसमें से काम की चीजें उठा के वो यहाँ पे आपको लाके दे देगा। तो अगर आप गूगल पे सर्च करते हो और ऐसी इंफॉर्मेशन आपके साथ ढेर सारी पड़ी है तो आपको इतना पढ़ना नहीं है, तो आप उसे रीसुमर कर लो। काम की वेबसाइट है, टाइम बचाने वाली है। तो आप बढ़ते हैं वेबसाइट नंबर टू की तरफ। ये वेबसाइट है मैथवेट डॉट कॉम, जहाँ पे मैथ्स का सोल्यूशन फटाफट मिलने वाला है आपको। कैसे मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए, अब मैंने विजिट की है मैथवेट डॉट कॉम, जो कि आपको दिखाई दे रहा है एड्रेस बार में है। जैसे आप विजिट करोगे यहाँ पे आइए, आपको कौन सा कैलकुलेशन करना है यहाँ पे उसका फॉर्मूला या प्रॉब्लम आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। जैसे मैं एग्जाम्पल के लिए टाइप कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं टाइप कर रहा हूँ टू एक्स और प्लस का साइन दे रहा हूँ four x is equal to मैं दे रहा हूँ एटीन। तो मैं एक्स की वैल्यू लेना चाहता हूँ, right. Two x plus four x is equal to eighteen. तो मुझे एक्स की यहाँ पे वैल्यू निकालनी है, तो मैं यहाँ पे ये जो एरो दिखाई दे रहा है यहाँ पे फोकस करता हूँ। ये देखिए, तो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ और वो पूछ रहा है कि भाई इवैल्यूएट करना है, सॉल्व फॉर एक्स करना है, क्या करना है। तो आप यहाँ पे सॉल्व फॉर एक्स कर दीजिए, तो एक्स की वैल्यू वो यहाँ पे निकाल के देगा आपको, x is equal to three दिखाई दे रहा है। तो two x plus four x is equal to eighteen, solve for x is equal to x is equal to three. मैंने सॉल्व फॉर एक्स किया, एक्स की वैल्यू मुझे चाहिए थी। तो इस तरह से ये वेबसाइट प्रॉब्लम सॉल्व करती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ढेर सारे मैथमेटिकल सिंबल्स आपको मिलेंगे जिसके जरिए आप मैथमेटिकल कैलकुलेशंस कर सकते हैं। तो ये वेबसाइट नंबर दो थी। अब वेबसाइट नंबर तीन की तरफ बढ़ते हैं। अब तीसरी वेबसाइट बताने से पहले मैं आपको बताऊं कि ये वेबसाइट उनके लिए है जो ढूंढना चाहते हैं पिछले साल के क्वेश्चंस पेपर। जैसे कि आप मुंबई यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हो या दिल्ली यूनिवर्सिटी में या जो भी यूनिवर्सिटी है, आप सीबीएसई बोर्ड में पढ़ रहे हो तो आप चाहते हैं कि लास्ट ईयर में जिन्होंने एग्जाम दिया था उनके पेपर्स कैसे थे, बोर्ड के पेपर्स कैसे थे, वो आप देखना चाहते हो। और पेपर ढूंढने में आपको बहुत वक्त लगता है, जाके ये बुक खरीदो वो बुक खरीदो, अब करने की ज़रूरत नहीं, ये वेबसाइट के जरिए आप ढूंढ सकते हैं। मैं बात कर रहा हूँ पिछले ईयर की क्वेश्चन पेपर की, इस ईयर की क्वेश्चन पेपर तो आपको खुद मिलेंगे, वो नहीं आएंगे, राइट। वो मिल गए तो फिर एग्जाम देके मतलब ही क्या, <laughs> राइट। तो फिलहाल तो मैं यहाँ पे दिखाता हूँ, इस वेबसाइट को मैंने विजिट किया, डॉक सिटी डॉट कॉम नाम है उसका, और यहाँ पे सर्च करना है। जैसे मैं सर्च कर रहा हूँ यहाँ पे मुंबई यूनिवर्सिटी, मैं यहाँ पे टाइप कर रहा हूँ मुंबई यूनिवर्सिटी और यहाँ पे मैंने सर्च बटन पे क्लिक किया। जैसे मैं सर्च करूंगा मुंबई यूनिवर्सिटी के लास्ट ईयर के जो बोर्ड के पेपर्स थे वो यहाँ पे आपको दिखाई देंगे, 2021, 2022, राइट, दिखाई दे रहा है। ओके, यहाँ से आप इन पेपर्स को पीडीएफ फॉर्मेट में डाउनलोड करके देख सकते हैं कि भाई कौन कौन से क्वेश्चन पेपर आए थे। यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स, ऑल क्वेश्चंस भी दिए गए हैं। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग वेबसाइट है मेरे नज़र से, doc city dot com, website number तीन। अब बढ़ते वेबसाइट नंबर चार की तरफ। वेबसाइट नंबर चार कंप्यूटर यूजर्स के लिए। जी हाँ, अगर आप चाहते हैं कंप्यूटर के बारे में डिटेल जानकारी लेना, कंप्यूटर टिप्स एंड ट्रिक्स सीखना, कंप्यूटर एग्जाम्स के बारे में जानकारी लेना, या कंप्यूटर की एग्जाम जो ऑनलाइन होती है एग्जाम जैसे M S I T, B S I T, R S C I T या फिर ट्रिपल सी एग्जाम्स होती है, उनके क्वेश्चंस के बारे में जानना है, उनके क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना है, तो इस वेबसाइट पे आइएगा। वेबसाइट का नाम है learn more India dot in, जहाँ पे आपको ढेर सारे कंप्यूटर टिप्स सीखने मिलेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कंप्यूटर टिप्स है जैसे M S Word, Excel, Outlook, फिर टैली टिप्स आपको मिलेंगे, शॉर्टकट कीज भी आपको यहाँ पे मिलेगी पीडीएफ के साथ। कंप्यूटर की शॉर्टकट कीज मिलेगी, एमएस वर्ड, एक्सेल, फोटोशॉप, सबकी शॉर्टकट कीज यहाँ पे आपको मिल जाएगी, जो कि पीडीएफ डाउनलोड के साथ अवेलेबल इस वेबसाइट के ऊपर। और साथ ही में ऑनलाइन टेस्ट जैसे एमएससीआईटी हो गया या फिर टैली हो गया, अलग अलग ऑनलाइन टेस्ट जो होती है उन टेस्ट को आप यहाँ पे घर बैठे बैठे दे सकते हैं और अपना स्कोर चेक कर सकते हैं, अपना नॉलेज बढ़ा सकते हैं। तो करना क्या है, learn more India dot in search करना है और जाके यहाँ पे सपोज आपको एम एस वर्ड के बारे में जानना है या फिर एक्सेल के बारे में जानना है, एक्सेल के ऊपर क्लिक कीजिए और एक्सेल के सारे ढेर सारे टिप्स यहाँ पे आपको देखने मिलेंगे, राइट। अलग अलग टैब के अंदर अलग अलग इंफॉर्मेशन यहाँ पे अवेलेबल है। Learn more India dot in नाम की वेबसाइट जरूर विजिट कीजिए। और इस वेबसाइट की खास बात यह है कि ये वेबसाइट हमारी टीम ही मैनेज कर रही है। हमने ये इस वेबसाइट को आपके लिए यहाँ पे बनाया है, जहाँ पे ढेर सारी इंफॉर्मेशन आपको घर बैठे बैठे कंप्यूटर के बारे में सीखने मिलेगी। फिलहाल वेबसाइट नंबर पाँच की तरफ बढ़ते हैं। और ये पांचवी वेबसाइट भी कंप्यूटर स्टूडेंट्स के लिए है। जी हाँ, आप में से बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होंगे जिनको अपना कंप्यूटर टाइपिंग का स्पीड बढ़ाना होगा, कीबोर्ड पे अपनी उंगलियां धड़ाधड़ चलाना वो भी चाहते होंगे। जैसे वो कलीग को देखते होंगे या फिर अपने फ्रेंड्स को देखते होंगे कि भाई यार इनका टाइपिंग स्पीड कैसे बढ़ गया, तो मैं आपको बताऊं कि उन्होंने टाइपिंग की प्रैक्टिस की इसलिए बढ़ गया। तो वैसे ही अगर आपको टाइपिंग की स्पीड प्रैक्टिस करनी है स्टेप बाय स्टेप, तो आपको इस वेबसाइट को विजिट करना चाहिए अपने कंप्यूटर में, जिसका नाम है रेटा टाइप डॉट कॉम। मैं कंप्यूटर की बात कर रहा हूँ क्योंकि मोबाइल पे तो टाइपिंग स्पीड सबका फास्ट ही होता है, क्योंकि चैटिंग कर करके हम फास्ट बन चुके रहते हैं। लेकिन कंप्यूटर पर टाइपिंग स्पीड यहाँ पे कैसे फास्ट बनेगा, तो आपको रोज प्रैक्टिस करनी पड़ेगी इस वेबसाइट पे। रेटा टाइप डॉट कॉम पे जाइए, यहाँ पे typing tutor available, typing test available है। आप यहाँ पे स्टार्ट टाइपिंग नाउ करके यहाँ पे प्रैक्टिस कर सकते हैं, अपना स्पीड भी चेक कर सकते हैं, राइट। और इस वेबसाइट पे अगर आप regular 20 to 30 days practice करते हो तो आपका टाइपिंग स्पीड डेफिनेटली बूस्ट होने वाला है। और साथ ही में टाइपिंग के बारे में मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना था जिसमें मैंने टाइपिंग टिप्स एक्सप्लेन की थी, उसका वीडियो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, चेक कीजिएगा जरूर। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट वेबसाइट की तरफ। तो पिछले वेबसाइट में मैंने आपको बताया कि टाइपिंग स्पीड कैसे बढ़ाया जाता है, लेकिन अगर हिंदी में टाइप करना होता है तो कैसे टाइप करें, ऐसा सवाल बहुत सारे लोगों का रहता है। तो यहाँ पे आप विजिट कर सकते हैं इंडिक टाइपिंग डॉट कॉम की वेबसाइट, जहाँ पे आपको हिंदी में टाइप करना है, मराठी में टाइप करना है, गुजराती में टाइप करना है, तेलुगु में टाइप करना है। यहाँ पे इस वेबसाइट में ढेर सारी लैंग्वेजेस के टैब्स अवेलेबल है। जैसे आप विजिट करोगे आपके सामने ये दिखाई दे रहा है। जैसे मैंने यहाँ पे टाइप किया कैसे हो आप, तो ये देखिए हिंदी में जो मैंने टाइप किया कैसे हो आप, वो हिंदी में यहाँ पे टाइप होके आ चुका है, राइट। वैसे आप अलग अलग लैंग्वेजेस में भी कर सकते हैं और यहाँ से कंटेंट आप कॉपी भी कर सकते हैं या फिर एक्सपोर्ट एज अ फाइल पे क्लिक करके इसे नोटपैड में एक्सपोर्ट करके भी ले सकते हैं। तो आपको अगर हिंदी टाइप करना है कंप्यूटर में तो आपको हिंदी सीखने की भी ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली एक कन्वर्ट वाला टूल यूज़ कर सकते हैं, राइट। तो ये इंडिक टाइपिंग डॉट कॉम और इस वेबसाइट को हमारी टीम ने ही डिज़ाइन किया है, ये भी मैं आपको बता देता हूँ। फिलहाल आगे की वेबसाइट की तरफ बढ़ते हैं। ये वीडियो तो आगे चलते रहेगा दोस्तों, लेकिन अब तक की वेबसाइट पसंद है तो लाइक कर दो ना यार, लाइक कर दो, जल्दी से लाइक कर दो, शेयर भी कर दो, कमेंट भी कर दो। नेक्स्ट वेबसाइट है white board dot com, W I T E, white board dot com. ये वेबसाइट स्टूडेंट्स के लिए और टीचर के लिए बहुत यूजफुल है। कैसे मैं आपको दिखाता हूँ। जब इस वेबसाइट पे आप विजिट करोगे कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा। यहाँ पे नीचे पेंसिल ऑप्शन मिलता है, टेक्स्ट टाइप करने के लिए ऑप्शन मिल रहा है, लाइन ड्रॉ करने के लिए ऑप्शन, इरेजर वगैरह सारे ऑप्शन मिल रहे हैं, कलर चेंज करने के लिए भी ऑप्शन मिल रहा है। तो यहाँ पे आप पेंसिल का कलर जो चाहिए वो पिक कर लो और यहाँ पे आप कुछ ड्रॉ कर लो। जैसे मैंने यहाँ पे कुछ ड्रॉ कर लिया, राइट। अब मेरी ड्राइंग इतनी अच्छी नहीं है, लेकिन मैंने कुछ यहाँ पे ड्रॉ किया और ड्रॉ करने के बाद यहाँ पे राइट साइड में आपको एक शेयर बटन मिल जाता है। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे इस बोर्ड की लिंक कॉपी हो जाती है और ये कॉपी लिंक आप किसी के साथ व्हाट्सएप पे शेयर करते हो और या फिर कोई भी मीडियम से आप शेयर करते हो या उसे मैसेज करते हो, तो उस लिंक पे क्लिक करने के बाद उसे ये ड्राइंग लाइव दिखाई देगी। मतलब वो इस ड्राइंग में कुछ और ड्रॉ कर सकता है या आप यहाँ पे जो भी ड्रॉ करोगे उसको लाइव दिखाई देगा दोस्तों, राइट, याद रखिए। तो ये एक इंटरेस्टिंग वेबसाइट है स्टूडेंट्स के लिए, टीचर्स के लिए। कुछ पढ़ाना रहेगा अपने स्टूडेंट्स को या फिर दो फ्रेंड्स को कुछ आपको एक दूसरे को एक्सप्लेन करना रहेगा चीज़ें, तो आप यहाँ पे इस व्हाइट बोर्ड डॉट कॉम पे आके कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। नेक्स्ट वेबसाइट के बारे में आप जानने के बाद इस वीडियो को आप लाइक जरूर करेंगे क्योंकि वेबसाइट ही ऐसी है आपको पसंद आने वाली है। वेबसाइट का नाम है A B C D P D F dot com, जहाँ पे पीडीएफ एडिटर मिलता है, पीडीएफ मर्जर मिलता है, मतलब पीडीएफ को आप मर्ज कर सकते हैं, कॉम्प्रेस कर सकते हैं, स्प्लिट कर सकते हैं, पीडीएफ टू वर्ड में कन्वर्ट कर सकते हैं, PDF to Excel, PDF to PPT. अब बस मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगा, लेकिन यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर ढेर सारी चीज़ें मिल रही है जो कि ऑल इन वन पीडीएफ का सोल्यूशन यहाँ पे आपको मिलता है दोस्तों। All in one PDF converter tool है A B C D P D F dot com.
जी हाँ दोस्तों, अगर आप पीडीएफ के साथ डेली कुछ काम करते, डेली नहीं हमारा काम होता ही है। अगर आप कंप्यूटर यूज़र है, आप स्टूडेंट भी हो तो आपके साथ पीडीएफ, आपके पास बहुत सारी पीडीएफ अलग-अलग आ चुकी है एक ही सब्जेक्ट की, तो आप उसे मर्ज कर सकते हैं, आप उन्हें कॉम्प्रेस करके रख सकते हैं, आप उन्हें डिवाइड भी कर सकते हैं, चैप्टर वाइज स्प्लिट भी कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें करने के लिए आप इस वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं, A B C D P D F dot com. ज़रूर विजिट कीजिए और वीडियो को लाइक तो आपने किया होगा इस वेबसाइट को जानने के बाद। अब नेक्स्ट वेबसाइट की तरफ बढ़ते हैं। अब कई सारी बार क्या होता है कि हमें बहुत सारे टॉपिक के बारे में रिसर्च करना होता है, जैसे मुझे भी एक्सेल में बहुत सारी चीज़ें रिसर्च करनी होती है, या फिर मैं जो भी चीज़ें नहीं सीखता उसका रिसर्च मुझे गूगल में करना पड़ता है, लेकिन गूगल में मुझे एग्जैक्ट चीज़ें नहीं मिलती है, एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन नहीं मिलती है। तो गूगल ने उसके लिए और एक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है, आपको नहीं पता? चलिए मैं बता देता हूँ। नाम है scholar dot Google dot com. ये वेबसाइट गूगल का ही, मतलब ये गूगल का ही प्लेटफॉर्म है basically. Scholar dot Google dot com पे जाइए और यहाँ पे आप सर्च कीजिए। जैसे आपको जो भी सर्च करना है, मुझे एक्सेल वी बी ए के बारे में स्टडी करना रहता है बहुत बार, तो मैं एक्सेल वी बी ए प्रोग्रामिंग यहाँ पे एंटर करूँगा, तो इससे रिलेटेड जो गूगल पे बुक अवेलेबल है वो आपको यहाँ पे मिलेंगे। गूगल यहाँ पे अनाप शनाप चीज़ें नहीं दिखाता, मतलब ज़्यादातर एडवर्टाइज वगैरह यहाँ पे स्टार्टिंग में नहीं दिखाता है गूगल स्कॉलर के ऊपर, राइट। बाकी आप गूगल पे जाके देखोगे तो ज़्यादा एडवर्टाइज ये वो चीज़ें आती रहती है। और यहाँ पे मुद्दे की बात आती है तो गूगल स्कॉलर डॉट कॉम पे जाइए और यहाँ पे आप बुक लेना चाहते किसी भी सब्जेक्ट का, तो यहाँ पे देखिए एक्सेल वीबीए प्रोग्रामिंग बुक यहाँ पे लिख के आ रहा है। तो आप यहाँ पे अलग-अलग सब्जेक्ट के बारे में सर्च कर सकते हैं, आपका जो भी प्रॉब्लम है उसके बारे में सर्च कर सकते हैं। स्कॉलर लोगों के लिए बना है गूगल स्कॉलर डॉट कॉम, तो ज़रूर चेक कीजिएगा। फिलहाल नेक्स्ट वेबसाइट की तरफ बढ़ते हैं। बहुत सारी बार बहुत सारी चीज़ों का सोल्यूशन हमें ढूंढना होता है और वो सोल्यूशन अगर आपको एक जगह पे मिले तो सोने पे सुहागा। उसके लिए आपको विजिट करना होगा वोल्फ्राम अल्फा डॉट कॉम। याद रखिए ये वेबसाइट मैंने विजिट की है और उसका इंटरफेस कुछ इस तरह से मिल रहा है। वो पूछ रहे हैं कि भाई आपको मैथमेटिक्स के बारे में कुछ प्रॉब्लम है या मैथमेटिक्स में कुछ ढूंढना है तो यहाँ पे जाइए। आप साइंस के बारे में या Technology के बारे में कुछ जानना चाहते हो तो यहाँ पे जाइए। Society and culture, everyday life, personal health के बारे में जानना चाहते हैं, पर्सनल फाइनेंस के बारे में जानना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक कीजिए। तो इस वेबसाइट पे आपको मिलेगी ढेर सारी चीज़ें यहाँ पे एक ही जगह पे। Wolfram dot com, Wolfram alpha dot com ये वेबसाइट आपको देती है ढेर सारे प्रॉब्लम का सोल्यूशन, राइट। तो यहाँ पे सर्च बार भी दिया है, यहाँ पे आप डायरेक्टली सर्च भी कर सकते हैं। तो ये वेबसाइट भी ज़रूर चेक कीजिएगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट वेबसाइट की तरफ। अब जो लोग ग्राफिक लवर होते हैं यानी ग्राफिक में काम करना पसंद करते हैं उनके लिए तो वेबसाइट बताई, लेकिन जो लोग फोटोशॉप में काम करना चाहते हैं उनके पास फोटोशॉप नहीं है तो ऑनलाइन फोटोशॉप का एक वेबसाइट मिल रहा है जिसका नाम है फोटोपी, फोटोपी डॉट कॉम। दिखाई दे रहा है आपको फोटोपी डॉट कॉम। इस वेबसाइट का आप इस्तेमाल कर सकते हैं।
और इसमें क्या है, आपको मैं आपको बताऊं कि इसमें फोटोशॉप का एक क्लोन वर्जन आ रहा है। फोटोशॉप के लगभग बहुत सारे टूल्स यहाँ पे मिलते हैं और यहाँ पे आप वैसे इमेज एडिट कर सकते हैं, लगभग वैसे इमेज एडिट कर सकते हैं जैसे आप फोटोशॉप में करते हैं। जैसे आप यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट में क्लिक करोगे तो यहाँ पे ढेर सारे आपको रेडीमेड टेम्पलेट भी वो अवेलेबल करके देता है कि आपको कुछ डिज़ाइन करना है तो आप उसे रेडीमेड टेम्पलेट वाला लेके यहाँ पे आप खुद का इमेजेस वगैरह डाल के एडिट भी कर सकते हैं। ऐसे ढेर सारे ऑप्शंस यहाँ पे मिलते हैं। राइट साइड में आपको लेयर पैनल भी मिलता है फोटोशॉप की तरह। तो ये एक ऑनलाइन फोटोशॉप ही है दोस्तों, फोटोपी डॉट कॉम। तो फिलहाल तो ये थी गहरा वेबसाइट आज की, और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर और कमेंट कीजिए। मैं मिलूंगा कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर नेक्स्ट मंडे 5 पी एम। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, सीखते रहिए, सिखाते रहिए, और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके जाइए। Bye bye.